Hello dear students, welcome to my channel Zia tutorial. इस वीडियो में हम Example8 जो कि क्लास टेंथ की किताब से चैप्टर टू पॉलिनोमियल से है, एनसीईआरटी मैथमेटिक्स। सो इसमें डिवाइड करना है three x square minus x cube minus three x plus five by x minus one minus x square and verify भी करना है हमें division algorithm को। तो हम शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो कि ये जो अरेंजमेंट है इसके अंदर वो इरेगुलर है और यहाँ पे भी अरेंजमेंट इरेगुलर है। कहने का मतलब यह है कि पहले जो ज़्यादा पावर होती है उसको पहले लिखा जाता है, देन कम, देन कम और फाइनली हमारा कांस्टेंट लास्ट में होना चाहिए। ऐसे ही इसमें भी। तो इस अरेंजमेंट को कुछ मैं आ, सही करके इस तरह से लिख सकता हूँ, जैसे कि ज़्यादा पावर वाला, देन उससे कम और उससे कम, फाइनली हमारा कांस्टेंट। ऐसे ही मैं डिवाइज़र में देखूंगा कि पहले मेरा माइनस एक्स स्क्वायर आना चाहिए, देन प्लस एक्स और फाइनली कांस्टेंट लास्ट में। तो यह मैंने रीअरेंज कर लिया है। अब मैं डिवाइड करूँगा। तो आप देखोगे इसके पहले, इस एक्सप्रेशन के पहले टर्म को हम इस डिवाइज़र के पहले टर्म से डिवाइड करते हैं। दोनों ही माइनस में हैं तो माइनस माइनस कैंसिल आउट होगा और आप देखोगे कि पावर जब डिवाइड में होती है तो सब्ट्रैक्ट की जाती है, यानी three minus two equal to x, सिर्फ एक्स आएगा, यानी एक्स की पावर वन एक्स ही रहेगी, ठीक है। या फिर आप इसको, क्योंकि यहाँ पे तीन है, x into x into x और नीचे दो हैं एक्स इंटू एक्स, तो जितना कट सकता है और जो बचेगा वो आएगा। इस तरह से भी कर सकते हो। तो मुझे इसका मतलब एक्स से मल्टीप्लाई करना चाहिए। अब मैं इन तीनों को जब x square plus x minus one से मल्टीप्लाई करूँगा तो आप देखोगे x into x square minus का एक्स क्यूब रहेगा, x into x x square हो जाएगा और x into minus one minus का एक्स हो जाएगा। तो ये सारी वैल्यू मैं यहाँ पे लिख लूँगा, plus x square minus x, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, आ, उसकी जो वैल्यूज़ होती हैं इनके साइन को चेंज कर देते हैं, माइनस का प्लस, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस। फिर जो कैंसिल आउट हो सकता है, जैसे ये प्लस प्लस और माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, सेम चीज़ है, ठीक है। इसी तरीके से थ्री और यहाँ पे वन है, तीन में से एक जाता है तो दो बचेंगे और उनके साथ जो इस वेरिएबल है वो एक्स स्क्वायर लिखा जाएगा, क्योंकि थ्री पर प्लस था वो बड़ा है तो ये प्लस में ही आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे वन है, जहाँ पे कुछ नहीं होता वहाँ पे वन होता है, तो तीन में से एक जाएंगे तो ऑब्वियसली दो तो बचेगा ही, क्योंकि तीन यहाँ पे माइनस का वो बड़ा भी है तो उसी का साइन लिया जाएगा प्लस फाइव, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पे हमारा ये आ चुका है। अगेन हमें क्या करेंगे, इस एक्सप्रेशन का जो सबसे ज़्यादा पावर वाला एक्सप्रेशन है वो है टू एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर से वो डिवाइड होगा। तो ऑब्वियसली ये दोनों सेम तो है, कैंसिल आउट हो गए, पर ये जो माइनस है और ये प्लस है, प्लस माइनस माइनस ही होता है, डिवाइड और मल्टीप्लिकेशन में ये देखना ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि माइनस का टू आ रहा है जिससे हमें मल्टीप्लाई करना है इस पूरे टर्म को। तो again minus x square plus x minus one वो मल्टीप्लाई होगा माइनस टू से, तो माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं और two into x square two x हो जाएगा, two x square. Again plus minus minus होता है, two into x two x हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस होता है और टू वन ज़ा टू होता है। तो ये सारी वैल्यू यहाँ पे लिख ली जाएगी, two x square minus two x plus two, और सब के साइन अब चेंज किए जाएंगे, ये प्लस में है तो ये माइनस हो जाएगा और यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा। तो अब देखोगे ये दोनों सेम हैं तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये दोनों भी सेम हैं तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचने वाला क्या है फाइव माइनस टू यानी थ्री। तो अब ने देखा कि यहाँ पे हमारा इस तरह से रुक जाएगा हिसाब, क्योंकि यहाँ जो डिग्री है वो ज़ीरो है क्योंकि कांस्टेंट की डिग्री ज़ीरो होती है, और यहाँ जो डिग्री है टू है तो स्टॉप हो जाएगा, इससे आगे नहीं जा सकते। अब हमें वेरीफाई भी करना था division algorithm को, तो आप देखोगे कि इसमें हमारा जो क्वोशेंट है वो है x minus two, जो रिमाइंडर है वो है थ्री, और जो डिवाइज़र है डिवाइज़र वो है minus x square plus x minus one, और जो डिविडेंड है डिविडेंड वो है हमारा minus x cube plus three x square minus three x plus five. ठीक है, अब कैसे वेरीफाई करेंगे, आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो डिविडेंड होता है वो divisor into quotient plus remainder के बराबर होता है। ठीक है, तो आ, मैं देखूंगा कि ये सारी की सारी जो राइट हैंड साइड में वो लेफ्ट हैंड के साइड के बराबर होनी चाहिए, यानी हमारी जो डिविडेंड इस वक्त है वो है ये। तो मैं सारी वैल्यू पुट कर देता हूँ। डिवाइज़र हमारा दिख रहा है x square plus x minus one है, और क्वोशेंट हमारा ये है एक्स माइनस टू, और रिमाइंडर हमारा है, रिमाइंडर आप देख सकते हो थ्री है। ठीक है, तो इनका मतलब यहाँ पे ये दोनों फ़िलहाल मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ये है ट्राइनोमियल, ये है बाइनोमियल, तो मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। तो ये इसका मतलब ये है कि जो x है तीनों से मल्टीप्लाई होगा, टू भी तीनों से मल्टीप्लाई होगा, तो इसको कुछ इस तरह से लिखा जा सकता है एक्स स्क्वायर प्लस वन इस तरीके से, क्योंकि यहाँ पे माइनस आता है तो माइनस का टू भी मल्टीप्लाई होगा इन तीनों से, और प्लस थ्री अलग रहेगा। तो x इंटू एक्स स्क्वायर तो एक्स क्यूब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ माइनस था तो माइनस आ जाएगा, x इंटू एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर लिखा जाएगा, x into minus one minus का एक्स आ जाएगा। इस तरीके से टू भी मल्टीप्लाई होगा, तो देखिए माइनस माइनस प्लस होते हैं और two into x square two x square हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है two into x two x हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है तो टू वन ज़ा टू लिखा जाएगा प्लस थ्री।
तो लाइक टर्म्स जो भी हैं देख सकते हो आप, एक्स क्यूब है, फिर एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, यहाँ ये भी प्लस है, मैं ये भी प्लस में, तो ये ऐड हो जाएंगे थ्री एक्स स्क्वायर। यहाँ देख सकते हैं आप कि यहाँ पे माइनस एक्स और माइनस टू एक्स दोनों ही माइनस के, तो माइनस माइनस तो ऐड हो जाते हैं मगर माइनस में रहते हैं, तो एक और दो तीन हो जाएंगे ऐड होके थ्री एक्स। और यहाँ देखोगे आप कि टू प्लस थ्री दोनों ही प्लस में, तो प्लस हो जाएंगे। तो आप देखोगे कि ये दोनों जो वैल्यूज़ हैं यानी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों ही बराबर हो गई हैं, तो हम कह सकते हैं हेंस इट इज़ वेरीफाइड। अगर इससे रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो तो please let me know in the comment. And पूरे इस चैप्टर के हर एक सवाल को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। And please subscribe to my channel and thanks for watching my videos.